नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? जैसा कि दोस्तों आपको पता है, मैं आपके लिए पूरे भारत से घूम घूम कर नए नए बिज़नेस आइडिया सर्च करता आप तक पहुंचाती रहती हूँ। तो दोस्तों आज के वीडियो मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक बिज़नेस लेकर आई हूँ। और हाँ दोस्तों, अगर आप कोई भी नया बिज़नेस करने सोच रहे हैं या करना चाहते हैं तो इस वीडियो पूरा देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल क्या करना पड़ेगा, आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, technical Lady चैनल में आपका स्वागत है। आप लोग जो देख रहे हैं वो एक भट्टी है और ये बतासा मशीन जो बन रही है आपके बहुत काम आएगी। और ख़ास तौर पर हम जो बतासा मशीन बनाते हैं उसमें हम सबको कहते हैं कि आप ये भट्टी ले लीजिए और ये चाशनी बनाने में काम आएगी। ये एक पोर्टेबल मशीन है। इसकी खासियत ये है कि आप इसको एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर सकते हैं और फिर जो भी आप लकड़ी पर खर्च करते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपको ऐसे चूल्हे में 100 किलो लकड़ी चाहिए तो इसमें वही काम 40 किलो में हो जाएगा, तो 60 किलो का पैसा बच जाएगा। और ये पूरी तरह स्टील से बना है, एस एस तीन सौ चार स्टील से बना है, तो ये कभी खराब नहीं होगा। हम इसकी बॉडी पर 10 साल की गारंटी भी देते हैं। दोस्तों अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं या करने की सोच रहे हैं और आपको बिजनेस जानकारी नहीं है तो आप हमारे चैनल में जाकर उस बिजनेस की जानकारी ले सकते हैं और भी आपको हमारे चैनल में नए नए बिजनेस वीडियो देखने को मिलेंगे। और इसमें जो पंखा लगा है, डीसी पंखा, उसका बिजली का खर्चा बहुत कम है क्योंकि डीसी लगा है। अगर आपकी बिजली चली गई तो उसमें धुआं निकलेगा, तो हम क्या करते हैं कि इसमें डीसी पंखा लगा देते हैं। आप बैटरी कनेक्शन करके भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब तक जो भी भट्टी बनी है उसमें से ज़्यादातर लोगों ने बतासा मशीन के लिए ही खरीदा है। उसके बावजूद भी बहुत से लोग हैं जो छेना का काम करते हैं, जो दही उबालने का काम करते हैं, जैसे आपका बॉलिंग प्लांट, आपके रसगुल्ले की दुकान या आपकी मिठाई की दुकान, उसमें ये काम बहुत ही कमाल के तरीके से काम आता है। और आप जो देख रहे हैं, जो पंखा लगा हुआ है वो हाई क्वालिटी का है और इस तरह की मशीन 1000 पीस हम अब तक बेच चुके हैं। और ये भट्टी हमने कहाँ-कहाँ प्रोडक्ट करवाई है, हम आपके सामने पूरा वीडियो लेकर आएंगे और आपको इसका वर्किंग सिस्टम भी दिखाएंगे। तो आप देखिए इस भट्टी में क्या-क्या होता है।
जो लकड़ियाँ डाली जाती हैं वो पूरी तरह से राख बनकर निकलती हैं, मतलब लकड़ी सौ परसेंटेज जलती है। ऐसे चूल्हे में जो नॉर्मल चूल्हे होते हैं उसमें लकड़ियाँ पूरी तरह से नहीं जलती हैं, तो इसकी वजह से धुआँ होता है और लकड़ियों का खर्चा भी बहुत ज़्यादा होता है। तो उसमें देखिए हमने जो सिस्टम बनवाया है बहुत बढ़िया सिस्टम है। और ये देखिए आपके प्राइमरी स्कूल में आईसीडीएस स्कूल में इसका इस्तेमाल हो रहा है, तो वहाँ पर हम आपको पूरा सिस्टम दिखा रहे हैं। ये डिलीवरी एक महीने पहले हुई है, उसका भी हम वीडियो अपलोड करेंगे। इसके बाद देखिए सारे चूल्हे बाहर से आने वाले सारे चूल्हे बंद कर दिए गए हैं। देखिए सब कुछ टूटा हुआ पड़ा है क्योंकि उसमें उसका इस्तेमाल नहीं करते और चूल्हे का खर्चा बहुत आता है। दोस्तों हमारे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो आप अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें ताकि वो भी इस बिजनेस से लाभ उठा सके। और इसमें देखिए कितने कम लकड़ियां इस्तेमाल कर रहे हैं। तो देखिए आप लोग स्कूल का वीडियो देख रहे हैं, आपके सामने मौजूद है। तो देखिए जो लकड़ियां डाली गई हैं वह पूरी तरह से भीगी हुई लकड़ी है। आप देख सकते हैं पूरी तरह से भीगी हुई लकड़ी से काम किया जा रहा है। जब उसमें पूरी तरह से आग लग जाए तो आप उसका प्रेशर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब अगर हम उसका प्रेशर बढ़ाएंगे तो वो बुझ जाएगी। उसका प्रेशर कम करने से ये लकड़ियां पूरी तरह से आग पकड़ लेंगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसका प्रेशर बढ़ा देंगे। अब देखिए इतनी बड़ी कढ़ाई में ये काम हो रहा है। स्कूल का सारा खाना इसी में पकेगा और खर्चा बहुत कम आएगा। तो ये एक महीने से चल रहा है, इसमें खाना पक रहा है और धुआं धुआं बहुत कम हो रहा है। क्योंकि स्कूल में धुआं होगा तो स्कूल के बच्चे बीमार हो सकते हैं, उनको आँख की दिक्कत हो सकती है। तो देखिए स्कूल का वीडियो क्या है। ये एक प्राइमरी स्कूल है जो BANKURA जिला में स्थित है। आप यहाँ देख सकते हैं कि मिड डे मील का खाना तैयार हो रहा है बच्चों के लिए। यहाँ मेनू भी लिखा होता है कि खाना कैसे बनता है, किस दिन क्या खाना बनता है। तो ये लोग एक ही मशीन से खाना बना रहे हैं। हमने कई स्कूलों में मशीनें दी हैं और सक्सेस भी मिली है। रिपोर्ट आ रही है, सरकार से भी हमें काफ़ी मदद मिली है, सरकार से ऑर्डर आ रहे हैं। तो अगर आप भी ये भट्टी लेना चाहते हैं तो हमारे दिए नंबर पर संपर्क करें और अगर कोई डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहता है तो वो भी बन सकता है। तो धन्यवाद, कृपया जानकारी के लिए कॉल करें। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसे ली? अगर आप इस बिजनेस में कोई भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या आप हमें कोई सवाल है तो नीचे दिए नंबर संपर्क कर सकते हैं और हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें ताकि वो भी इस बिजनेस से लाभ उठा सकें। तो दोस्तों बहुत ही जल्द मिलेंगे हम आपसे नए बिजनेस वीडियो के साथ। आपका बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।